हेलो एब्रीवन मैं हूँ बीनया और आपका मेरे चैनल टैंगी किचन में सागत है आज हम बनाईए मेथी के पराथे मेथी के पराथे को आप सुब्र नाश्ते में ले सकते हैं या फिर बच्चों को टिपिंग बॉक्स में भी दे सकते हैं पराथा खाने में बहुत टेस्टी लगता है तो आईए हम मेथी के पराथे बनाना शुरू करते हैं मेथी के पराथे बनाने के लिए मैंने हाँ पर एक कप गेहूं का आटा एक बड़ा चमत दई 25 ग्राम पनीर वन फूर्ट कप मटर मटर के दाने को मैंने मिक्सी में ग्रैन करके फिर उसका पेस्ट लिया हुआ है एक कप मेथी, मेथी को मैंने साफ पाने में दो के फिर उसे बारी काड के लिया हुआ है नमक हम लेंगे स्वाध अनुसार दो हरी मीर्च, एक छोड़ा टुकड़ा अद्रका और छे लसन की कली मैंने तीनों की पेस्ट साथ में बना के लिए हुई है आधा चुटा चमच चाट मसाला एक चुटा चमच कीचन किंग मसाला पावडर एक चुटा चमच मलाई और तेल हम लेंगे जरूरत के अनुसार तो आए हम पाराठा बनाना शुरू करते हैं आटे को मैंने पहले से बड़े बरत में लिया हुआ है आई अब हम इसमें मटर डालेंगे मटर डालना ओप्शनल है अगर मटर आपके पास अवैल लेबल नहीं हो तो आप बीना मटर के भी पाराठा बना सकते हैं मेथी चाट मसाला अद्रक, हरी मीच और लेसन की पेस्ट किचं किंग मसाला पावडर मलाई पनीर पनीर को हम ग्रेट करके लेंगे मैंने यह आप घर में बना हुआ पनीर का इस्तेमाल किया है अगर आप चाए तो रेडिमेट पनीर को ग्रेट करके फिले सकते हैं नमक, नमक हम स्वाधनू सार आई सबको मची तरह से मिला देंगे आई अब दाई को भी डाल देंगे और बहुत कम पानी लेके हम इसका पराटा जितना आटा गुटेंगे आटा हम थोड़ा सा नरम रखेंगे देखे आटा गुट के तयार है मैंने आटे को गुटने में एक से दो टेबल स्पून का ही पानी का इस्तेमाल किया है मैंने ग्रीस किया है और हम 2-3 मिनट इसे अच्छे तरह से गूथ लेंगे ताकि अच्छा स्मूथ डो बनके तयार हो जाए देखे मैंने आटे में से साथ इक्वल पाट बनाके तयार किया है आई एक लुहे को हम उठाएंगे और उसका ऐसा पेड़ा बनाके तयार करेंगे ऐसे सारे हम पेड़ा बनाके तयार कर देंगे तबे को हम गरम करने के लिए रख देंगे गेस का फ्लेम हम मेडियम स्लो रखेंगे देखिए मेरे लुही को सुखे आटे पे लपट के फिर चकले पे रखा है और आईए अब रोलिंग पिन की सहायता से हम गोल पराठा पेल के तयार करेंगे पराठा पेल के तयार है पराठा को हम तबी के उपर डाल देंगे और केस का फ्लेम हम मेडियम रखेंगे पराठा के उपर ब्राउन चत्ती आने पर हम इसे पलट देंगे जब तक पराठा सीखता है तब तक हम दूसरा पराठा भी बेल के तयार करेंगे आईए पराटे को हम पलट देंगे देखे पराटे के ऊपर अच्छी गोल्डन ब्राउन चत्ती आ गई है हम दूसरी साइड से भी पराटे को अच्छी तरह से गोल्डन ब्राउन चत्ती आने तक सेखेंगे आईए पराटे को हम पलतेंगे देखिए दूसरी साइड से भी गोल्डन ब्राउन चत्ती आ गई है तो आईए अब हम पराटे के उपर थोड़ा से तेल डालेंगे और पराटे को पलतेंगे दूसरी साइड भी हम पराटे के उपर तेल डालेंगे और इसे फ्लेट फुल की सायता से हलका सा फ्रेज करते हुए अच्छी जरन से इसे सेकेंगे पराठा है वो दोनों साइड से गोल्डन ब्राउन स्प्रेय होके तयार है ताई ये पराठे को हम निकालेंगे पराठे को हम ऐसे जाली स्टेन के उपर रखेंगे ताकि पराठे वो क्रीशपी रहे सौगी ना बने अगर आप चाये तो इसे किसी प्याली के उपर भी रख सकते हैं आईए पराटे कोंग पलते दे और दूसरे बचे हुए सारे पराटे कोंग इसी प्रकार से बेलेंगे और इसी प्रकार से फ्राइ करके तयार करेंगे पराटे सारे बनके तयार है मैंने पराटे को सर्विंग फ्रिप में निकाल लिया है मैंने यहाँ पराटे को देहीं के साथ सर किया है अगर आप चाहे तो पराटे को पिकल या फी टोमटके सबजी के साथ भी सर कर सकते है आप इस रेसीपी को घर पे जरू ट्राइ कीजिए औ अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आये तो आप मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि आप मेरे और भी नए वीडियो देख सके दुबार आप फिर मिलेंगे तब तक के लिए थैंक यू बाइ आप मेरे रेसिपी इन और मेरे वीडियो भी और भी एंद दुबार आप मेरे वीडियो देख से ज्यादा कीजिए तक के लिएक हैंगे रेसिए पक्शतर आप मेरे साल हुट्बादा।